स्वास्थे अलाब के लिए कुछ पोधे लगाई जाते हैं ऐसे ही पोधों में से एक है स्नेक प्लांट तो फ्रेंड्स आर हम आपसे स्नेक प्लांट के बारे में बात करेंगे कि जो घर के खुबसूरती बढ़ाने के साथ साथ कई गुणों से भरपूर भी है तो कई गरेलू पोधों के इस्तमाल जैसे गर के सजावट के लिए किया जाता है और कई पोधे दोस्तों आपको पता है कि फैंशुई को ध्यान में रख कर लगाई जाते हैं तो इसके इलावा कई ऐसे भी पोधे हैं जो स्वास्थे के लिए भी लापकारी हैं और ऐसे ही पोदों में से एक पोधा है स्नेक प्लांट ये उन पोदों में से एक है जो दिखने में तो अच्छा लगता ही है हवा की गुणवत्ता को शुधारने के लिए भी ये जाना जाता है तो आएए दोस्तों आपको बताते हैं कि स्नेक प्लांट के क्या फाइदे हैं औ के बुखे रूप से एशिय और अप्रीका का पोधा है इसे हमेशे हरे दीखने वाले तलवार के अकार पत्तों के लिए पैचाना जाता इसके पते व की तरफ बढ़ते हैं और तलवार की तरह नज乐 आते हैं आप गग पते यह सबसक्तमाइन को अपते लोड़ील ज और अगय इसके पते यह डिखने 2 ले समीरे के पंड है गखने video बहुत कम पानी के अविशक्ता होती है इस पोधे की जो पतियां होती है वो फोड़ी जहरीली भी होती है इसलिए इसे बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए और दोस्तों आब आते हैं इसके स्नेक प्लांट के क्या लाव है यह रात में भी आपकी हवा को आपकी घर वो घर के अंदर की वायू यानि की इंडोर एयर को फिल्टर करने में मदद करता है इस खुबसूरत दिखने वाले पोधे की जो विशेश संयंत्र के बारे में अनोखी बात यह है कि यह उन कुछ पोधों में से एक है जो रात में कार्बान डायक्साइड को ऑक्सीजन में बदल सकते हैं यह गुण इसे बैडरूम की सजावट के लिए एक अधर्श पोधा बनाता है क्योंकि यह स्वस्त वायू प्रवाग को वियन्यमित करने में मदद कर सकता है और जैलीले प्रदूशकों को हमारे घर से हटाता है स्नेक प्लांट को विशाप्त वायू को अफशोषत कर सकते हैं तो हानिकारक विशाक्त पदार्थों को अफशोषित करने और निकालने की शमता के साथ स्नेक प्लांट एर एलर्जी के इलाव एक प्रभावी बचाव के रूप में भी कारे कर सकता है तो अब दोस्तों आते हैं कि इसके प्लांट की देखबाल कै और घर के अंदर और बाहर दोनों जगहें अपने वातावरण में जए आर्गर मतलब नमी वाले वातावरण में भी जीवित रह सकते हो ज्यादा सुख्य वातावरण में भी वह आसानी से जीवित रह सकता है तो यदि आप अपने घर में स्नेक प्लांट लगाने की योजना आते होएं तो आपके लिए कुछ बातों का ध्यान लगना जरूरी है सबसे नमबर बन पर आता है कि ज्यादा पानी इसके लिए अगर आप ज्यादा एकसेस वाटर यूज करते हैं तो यह पाक पोदे की जो रूट्स नोड है वो नोड जाती है और रूट्स जो है सुपर ज्यादा पानी इसकी जड़ों के सड़ने का कारण बन सकता है इसलिए सनेक प्रांट में तभी पाने डालें जब इसकी मिट्ती पूरी तरह से सूखु हूय आपकेशन चाहिए परखा दोमालाप बार बिकास अबिक्स इंस गार होगया। कोई आवश्यक्ता नहीं होती और इन्हीं गुणों की वज़े से स्नेक प्लांट वह इंडोर एयर को फिल्टर करने और लिविंग रूम या बैड्रूम की शोबा मढ़ाने के लिए भी घर में लगाना आवश्यक्त है दोस्तों आपको स्नेक प्लांट समझ में आ गया होगा कि स्नेक प्लांट आमें क्यों लगाना चाहिए क्योंकि अमें बर्कूर और और यह और तो फ्रेंड्स अपने घर में इस प्लांट को जरूर लगाएं थैंक्यू